अभी लाइव आने से पहले ना इंस्टा पे लिखा था कि लाइव आते हैं, बताना क्या करना चाहिए मुझे लाइव पे। एक मुझे कहता है भाई पैसे कमाने का आसान तरीका बता घर पे बैठे बैठे, इससे बढ़िया तरीका तुझे कोई नहीं बता सकता जो मैं आज तुझे बताने वाला हूँ, तो कान खोल के ध्यान से सुनना। तुझे क्या करना है, एक सरसों के तेल की शीशी लेनी है, ठीक है, और एक कमरा किराए पे लेना है घर से थोड़ा दूर जाके, और रोज सुबह शाम अपने चूतड़ों में सरसों का तेल लगा के उल्टा होके लेट जाना है। तो भाई तेरे पैसे आने शुरू हो जाएंगे। क्या करना है तुझे, तेल लगाना है, उल्टा होकर लेट जाना है, आसान और किफायती तरीका। कोई मुझे कहता है कि भाई एक काम कर कि हक दे, देखो अगर तुम्हें ऐसे वाला हक चाहिए तो मैं हक देता हूँ, पर मैं यहाँ कहाँ हक हूँ यार, मैं बेड से बैठ के कर रहा होता हूँ लाइव, मैं यहाँ कैसे हक दूं, तुम बताओ, कोई सेंस बनता है इस बात। dr divesh garg, ये sgrr है ना महंत इंद्रेश, यहाँ तो फर्स्ट ईयर पीडियाट्रिक्स के पीजी रेजिडेंट थे। इन्होंने आज क्या करा कि अपनी जान ले ली, सुसाइड कर लिया। उनकी थीसिस वगैरह भी शायद फाड़ दी थी और उनको पता नहीं एक्सटेंशन ये वो जैसे करते ही हैं प्रोफेसर्स, कुछ झाटू होते हैं ना जो ऊपर पोस्ट पे जाके क्या करते हैं कि उन्हें बहुत पसंद, सैडिस्ट, उन लोगों को बहुत अच्छा लगता है कि यार हाँ हम एक काम करते हैं, हम लोगों को परेशान करते हैं। ऐसे लोगों से मेरे को तो बहुत ही मतलब कई होते हैं यार, वो तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे कि यार ये एक ऐसा फील्ड है ना, देखो अगर तुम एक doctor हो ना तो तुम्हें, अगर तुम दिमाग से बहुत तेज हो, अच्छे हो पढ़ने में, पर वह तुम चूतिया इंसान हो ना तो तुम्हारे लिए फील्ड बनानी भाई, सच में, सॉरी टू से, बट तुम्हारे लिए फील्ड नहीं है। मतलब kabir singh movie है ना, मुझे वो बहुत चूतिया मूवी लगी थी इसी वजह से कि उन्होंने दिखाया टाइप ए पर्सनैलिटी डिसऑर्डर वाला एक बंदा है, वो बहन जो पढ़ लेता है, वो सब कुछ कर लेता है, शराबी है, नशा है। मतलब तुम एक चीज बताओ, उस स्टोरी से कुछ सीखने को मिला लोगों को? लोगों को चूतिया बनती सीखने के लिए। लोग आधे से ज्यादा ना medical college में खुद को kabir singh समझने लग गए, एंड में उसके करियर के कैसे लौटने लगे, फटे पजामे जैसी हालत हो गई। माँ बाप चाहते हैं बच्चा बस doctor बने, इंजीनियर बने या पायलट बन जाए। जैसे तो पूछ लो बच्चा क्या बनना चाहता है, भाई गायनी में पीजी कर ले, औरतों ने डिपार्टमेंट की वाट लगा रखी है, तेरी जरूरत है गायनी डिपार्टमेंट को। गायनी वाइनी तो भाई बहुत ही टॉक्सिक है यार, पता है। अब देखो औरतें होती है ना, औरतें देखो जैसे आजकल के देखो फेमिनिस्ट वाली बात करता हूँ, कई लोग मुझे इस चीज के लिए हेट करने लगे कि भाई तू बहुत ही एंटी फीमेल टाइप का हो रहा है। ऐसा कुछ नहीं है भाई। देखो औरतें बहुत ही अच्छी क्रिएशन है, उन्हें जोड़ा जाता है ममता से, उन्हें जोड़ा जाता है एक इमोशन से। बहनचोद गायनी डिपार्टमेंट में जाओ, औरत वो है जो भाई तुम्हारे दिमाग का भोसड़ा कर। अच्छा खासा आदमी ना भाई गायनी डिपार्टमेंट में पंद्रह बीस दिन के लिए छोड़ दो, वह जो साइकेट्रिक पेशेंट बन जाएगा। तो इसलिए भयंकर मुझे ऐसा लगता है कि गायनी में तो भाई अपने बस का नहीं है, वहाँ औरतें ही सर्वाइव कर सकती हैं। जब कोई आदमी सुसाइड करता है ना तो लोग बोलते हैं यार चूतिया है, इसने सुसाइड क्यों किया, सुसाइड करने की जरूरत क्या है, सुसाइड कोई लास्ट रिजॉर्ट थोड़ी है किसी भी चीज का। बट जब तुम उसकी जगह आओगे ना भाई तो तुम्हें लगेगा कि सुसाइड ही आखिरी ऑप्शन बचा होगा उस चीज के लिए। तो उसके प्लेस पे खुद को रखने की कोशिश करोगे ना तो तुम्हें खुद ऐसा लगेगा कि नहीं यार भाई हो नहीं पा रहा, हो नहीं पा रहा, बहुत मुश्किल है। सुसाइड भी टफ है ब्रो, ये बात तो सही कह रहा। जिन लोगों की वजह से वो इतना मेंटली टॉर्चर हुआ कि उसने सुसाइड कर लिया, वो लोग आराम से थ्राइव करेंगे अभी भी इसी कम्युनिटी के बीच में रह के, और उनके शिकार और लोग भी बने। मीडिया भी की हुई है। अबे मीडिया चूतिया भाई, मीडिया ये नहीं दिखाएगी, मीडिया दिखाएगी आज केजरीवाल ने रसगुल्ले में क्यों डाली मिर्ची, मोदी जी की चाय का दूध चाय में कैसे फट गया, ये चीज किस आदमी ने कितना अच्छा किया ये दिखाना शुरू करो। बस पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स, बहन जो दिमाग खराब कर देते हैं भाई। इतनी पॉलिटिक्स अपने को नहीं चाहिए भाई। देखना तुम कितने टाइम जो चलेगा, कुछ नहीं चलेगा। और जिन बंदों की वजह से वो इतना मेंटली टॉर्चर हुआ, मैं भी देखता हूँ कि उन बंदों के ऊपर कितनी बड़ी जांच बैठती है। दिक्कत क्या है, मीडिया नहीं बिकी हुई, कोई नहीं बिका हुआ। असली परेशानी है यहाँ की जनता। देखो जनता चूतिया होगी, चूतियापा ही दिखाएंगे टीवी में। अहम जी, अहम जी का अहम पार्ट देख लिया, नाम देखो ना, स्टोरी राइटर है बहन के लौड़े, कैसे चरसी स्टोरी राइटर है यार बहन चोद। फिर तुम कहते हो अंडरटेकर की सात जिंदगी पे तुमने भरोसा कैसे कर लिया? अबे भाई कितने अच्छे से स्टोरी लाइन, मतलब स्टोरी लाइन इतना कि भाई उस चीज पे यकीन किया जा सकता था। जल के राख हो गई, उसकी अस्थियां भी पानी में डाल दी, मछली ने खाई, मछली गोपी बहू बन गई। गोपी बहू जी ने अहम जी का अहम पार्ट देख लिया। वही जब माँ बाप ऐसे चूतिया प्रोग्राम देखेंगे तो बच्चों पे भी चूतिया आ ही जाएगा। फिर भयंकर न्यूज वाले चूतिया न्यूज दिखाएंगे, फिर हम बोलेंगे कि यहाँ की न्यूज बिकी हुई है। अब न्यूज नहीं बिकी हुई, क्रोनोलॉजी देख रहे हो तुम। ये राशि ने Cooker में से चने निकाल दिए और खाली Cooker गैस पे चढ़ा दिया। तो भैंस चने फिर से डाल दो ना यार Cooker में, खाली Cooker ही तो गैस में चढ़ाया है, क्या फर्क पड़ता है। आजकल अनुपमा चलता है भाई, अनुपमा अनुपमा कुछ नहीं देख रहा हूं मैं। एक बालक के 92 आए थे फिर भी कर ली, क्या कर ली, पेशाब कर ली, आत्महत्या कर ली, क्या कर ली। टी टू आने पे कर ली तो भाई उससे बड़ा चो आदमी कोई नहीं हो सकता। 92 आने पे कौन करता है यार भाई, 92 आने पे। जितने बॉलीवुड के स्टार्स है बहुत पढ़े लिखे हैं, नहीं है ना, हम पढ़ रहे हैं ना, डॉक्टर बन रहे हैं, हमसे ज्यादा पढ़े हुए भी हैं। बॉलीवुड के स्टार्स हैं नहीं है, फिर भी बॉलीवुड का स्टार आएगा तो पीछे से दौड़ के जाएंगे ना डॉक्टर जी, अरे sir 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 ma'am ma'am एक फोटो। नमक के नशे कर रखे हैं, नमक नहीं यार भाई, नमक नहीं, मिर्ची वाले कर रहा हूँ आजकल, तीखा, आई लाइक तीखा। कई डॉक्टर वैसे आजकल अपनी ईगो में समझौता ना कर रहे। ईगो ये एक, देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर आप इस प्रोफेशन में आए हैं ना, मैं हमेशा से बोलता हूँ और हमेशा बोलूंगा, एक तो आपको हंसमुख होना बहुत जरूरी है, चाहे आपका मूड खराब है, चाहे आप घर से लड़के आए हैं, चाहे आपकी बीवी से लड़ाई हुई है, किसी से भी लड़ाई हुई है, बट आप उस चीज का गुस्सा कभी पेशेंट पे ना उतारे कि नहीं पेशेंट ये नहीं कर रहा। देखो अगर सामने इतना लॉजिकल होना जरूरी है कि अगर कोई आपके पास आ रहा है ना, वो दर्द या किसी परेशानी से ही आ रहा होगा, और अगर आप उस परेशानी के टाइम पे उससे ये एक्सपेक्ट करते हैं ना कि वो बहुत ही अच्छे से और बिल्कुल प्रोफेशनली और बहुत ही वैसे बात करे, तो नहीं हो सकता। तो ईगो इस प्रोफेशन में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मतलब नंबर मैटर नहीं करते, कुछ भी चीज मैटर नहीं करते। एक अच्छा इंसान होना बहुत जरूरी है। अच्छा इंसान सिर्फ ऐसे ही नहीं कि आप पढ़ लिख के बहुत ऊपर चले गए, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा इंसान ऐसे जो दूसरे का दर्द समझ सके, जो दूसरे की हर चीज को जान सके, जो सोच सके कि यार अगर मैं इसकी जगह पे होता तो मुझे कैसा लगता, मैं गलत तो नहीं कर रहा हूँ। एक एमसीएच ने एक medical college में तब ज्वाइन किया जब उन्हें यह शर्त मानी कि वह किसी के कहने पे मरीज न देखेंगे। <laughs> वीआईपी कल्चर मेरे को खुद बिल्कुल पसंद नहीं है, बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर लोग आ रहे हैं, एक वीआईपी है ना, वीआईपी के लिए एक चीज बहुत अच्छी है, उसके लिए प्राइवेट हॉस्पिटल्स है, ए वन फैसिलिटी, हर चीज मिल जाएगी, आपका काम जल्दी हो जाएगा। आप पे पैसा है, आप प्राइवेट हॉस्पिटल जाइए और आपके लिए सब चीजें अवेलेबल हैं एकदम, बस पैसा फेंकने की देर है। जो गरीब लोग हैं ना, उनके लिए ही सरकारी अस्पताल बने होते हैं, मेन प्राइमरी टारगेट वही होते हैं। हमें पता है कोई सेलिब्रिटी नहीं आने वाला हमारे हॉस्पिटल में, कौन आएगा। नाइन्टी फीसदी बवाल ईगो और अभद्र व्यवहार का है। हाँ ऑब्वियसली ये तो रियलिटी है। अब तो चार धाम में भी पहले पंद्रह दिन वीआईपी, नॉर्मल लोगों को तो दर्शन भी नहीं हो रहे, वीआईपी दर्शन दूर की। सही बात है। एक छोटी सी बात बताता हूँ, एनआईसीयू में ड्यूटी चल रही थी, पूरा स्टाफ फुली फोकस था, सिर्फ एक जज का बच्चा था उसके। कितना गलत है देखा जाए तो, और भी तो बच्चे हैं छोटे, उनको भी तो देखना चाहिए। नहीं, पर पूरा फोकस किस पे था? नीकू के अंदर दस बार आ रहे हैं, कोई आ रहा है, उन्हें कौन मना करेगा, उनसे कौन बहस करेगा, उनकी बात वो कोई किसी की बात सुनने भी नहीं वाले, क्योंकि वो खुद को भाई मैं वीआईपी हूँ, मैं कुछ भी करूंगा, तू कौन होता है। राधा रतूड़ी सिर्फ ये इम्प्लीमेंट कराने के लिए है, बोला सीएम ने है, फिर भी सीएम खुद वीआईपी। <laughs> भाई मैं तो MBBS छोड़ने वाला था इस चक्कर में। भाई देख देखो ब्रो, क्यों छोड़ा मैं MBBS, अच्छा बताओ क्यों, किस वजह से? भाई लोगों की बात सुनने की वजह से या लोग किचकिच कर रहे हैं इस वजह से? नहीं यार पागल है, हमें हमें छोड़ने की जरूरत नहीं है। आप भी अपनी लाइफ में पॉजिटिव चीजें डिस्कस किया करो थोड़ा। तेलंगेश्वर धाम खोल के बाबा बन जाना, भाई सच में भाई हो सकता है, पॉसिबल हो सकता है। मैं अपना ज्ञान देना कभी बंद नहीं करूंगा भाई। नार्सिसिस्ट नहीं भाई, नार्सिसिस्ट, अब नार्सिसिस्ट की बात कहाँ से आ गई इसमें? कुछ भी दूसरे सब गलत हैं, तू ही सही है, तो नार्सिसिस्ट ही हुआ ब्रो। नैनो ठोकूंगा तो मैं ही मरूंगा, सामने वाला सेफ मरेगा, सेफ रहेगा। अबे पागल, नैनो में तो तू बच भी जाएगा साले, मरना ही है तो वैगनार लेना, वैगनार ठोक, मौत पक्की है भाई। डेविड पुत्रा दिलाऊंगा तुझे मैं, दो हजार सीसी की डेविड पुत्रा भैया, डेविड पुत्रा भैया थी तो भाई सोहन पापड़ी भी अच्छी, पर सब एडवर्टाइजिंग सोशल मीडिया ही है। <laughs> सोन पापड़ी अंडरटेकर है सच में, वहां कसम वो निकलती है सीधे ठीक दिवाली पे, मैं टन दोबारा से रिवाइवल भाई। कैसा होता है ना भाई, अरे गिफ्ट आया गिफ्ट आया, क्या दिया क्या दिया, बोला सोन पापड़ी पैक करो साला, पैक करो वापस दो इसे जिसको देनी है। जो गंदा सा दोस्त आया, गंदा से रिश्ता, ले भाई तेरे लिए गिफ्ट, सोन पापड़ी ले जा, मूड खराब भाई। बिरला मान ले तूने पचास हजार में ऑल्टो निकाल ली है ना, मान के चलते हैं तूने ऑल्टो ले ली, तूने कहा भाई यार तेरा भाई भयंकर गैंग बैंगर है, भयंकर ऑल्टो ले लेता है पचास हजार, ये दस लाख किलोमीटर चली गई, तूने भयंकर दो चार हॉट हॉट बंदियों को फोन कर दिया, अरे मैंने बाबा नई गड्डी ली है, मैंने तेने घुमाना है, आ गई वो, चलो तू लेके गया, खो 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 खो, धक्का मार के गियर भी डाला, नी भी स्टार्ट, भाई होगी ना बेइज्जती। तो लड़की ने क्या बोला, भैंचो इससे बढ़िया वो नैनो ले लेता ना, नहीं कम से कम एक सेल्फ में तो स्टार्ट होती, समझा, समझ रहा है बात को, बेइज्जती नहीं होनी चाहिए, बेइज्जती नहीं भाई। एक लाख रिपेयरिंग के भी डाल दूंगा पर <laughs> भाई नैनो से बड़ी नफरत करता है बहन तू यार। वैसे बहन बंदे ना कैसे होते हैं ना, मतलब मिर्ची का कटोरा लेके बैठे रहते हैं, नींबू नाम्बू है ना, हरी मिर्च, और चबाते रहते हैं, रोते रहते हैं, रोते रहते हैं, ऐसे करते रहते हैं भाई। बंदों के लाखों में व्यूज, बंदे सब्सक्राइब कर रहे हैं, मिर्ची की फांक मार रहे हो भयंकर, बंदे सब्सक्राइब कर रहे हैं भयंकर। नींबू के ऊपर मिर्च लगा के कल सुबह पता चलेगा उसे। अरे भाई वो वो पता कैसे बोलते हैं, गाइस प्लीज गाइस पांच सौ रुपए पेटीएम गाइस, गाइस मिर्ची खा रहा हूँ पांच सौ रुपए पेटीएम, पीछे से भी खा दूंगा, हजार कर दो भाई, हजार कर दो, ऐसा भाई। और बंदे भेज रहे होते हैं हजार रुपए पेटीएम, भाई ले पीछे से ले, पीछे से ले। <laughs> तू भी मानेगा जब फेमस हो जाएगा, तू भी मांगेगा। मैं तो भाई अभी भी मांग लूंगा, फेमस नहीं हूँ भाई, कर दो लाओ। <laughs> हाँ और यार एक चीज तुमने देखी आजकल भयंकर, मैं ना रैप म्यूजिक सुन रहा हूँ, रैप म्यूजिक कितना डिग्रेडेड हो चुका है यार, एकदम डिग्रेडेड वर्जन है भाई। नाइनटीज का रैप ही बढ़िया था, जो बाबा सहगल का रैप भी मुझे अब रैप लगने लगा है भाई। बंदे कितना घटिया रैप कर रहे हैं आजकल यार, मैं देख रहा हूँ ना भाई, कुछ भी कुछ भी रैप कर रहे हैं, कुछ भी गाने हग रहे हैं भाई। बाबा सहगल टाइम से आगे था वैसे उस टाइम के हिसाब से, सच में। बीसी बादशाह का रैप सुन लिया, मुझे सदमा लग गया, उस दिन से सुनाई नहीं दे रहा कुछ, सिर्फ मैसेज पढ़ के मैं लाइव का अंदेशा लगा रहे। <laughs> बादशाह क्यों करे हिट पे हिट, मारता फिरूं, उसे मारने का शौक है मैं मराता फिरूं। गा के सुना जरा भाई, देख गा के क्या सुनाऊं अब मैं भाई बादशाह के गाने सुनता नहीं हूँ, मेरे को नहीं लगते अच्छे। strings band से कंपेयर करो, अभी फिलहाल तो मुझे लगता नहीं strings band को कोई टक्कर दे सकता है। अरे भाई क्या गाने थे यार उनके, कुछ कुछ गाने तो ईयर ऑर्गेज्म, नई चीज है। अनुप जैन को मत बोलना कुछ। अबे भाई उसमें मैं कह रहा हूँ अच्छा गाया उसने। अब बीच में क्या हुआ था कि लोगों ने बोला कि बहुत अनुप जैन का फैन बना फिर रहा है ना भाई, ये देख उसकी रील।
मेरे हुस्न के अलावा कभी दिल भी मांग।
लाइव में भी वो परफॉर्म ना कर पाया हो। अनुप जैन अच्छा आर्टिस्ट है, मेरी नजर में अच्छा आर्टिस्ट है। मन मेरा बावरा ढूंढता है तुझे ठुकरा के। क्यों रे यार ये भयंकर ऐसे, मतलब क्या हो गया, इतना गंदा गा दिया क्या भयंकर। बढ़िया था bro, thanks bro, thanks, thank you. मेरी गूगल स्टोरेज फुल हो गई है, उसको कम कैसे करते हैं? भाई देखो क्या करना है, तुझे गूगल में दिखा रहा होगा ना स्टोरेज फुल हो रखी, लॉन्ग प्रेस कर अनइंस्टॉल गूगल, दिखेगी नहीं स्टोरेज भाई, गायब। अबे क्यों टेंशन ले रहा, फोन पटक दे बहन जमीन पे। अरे क्या करना, नया फोन ले ले, स्टोरेज फुल। चलो फिर अब समय आ चुका है आप सभी से अलविदा लेने का। आज की लाइव में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे अच्छा लगा गला फाड़ के अपना, और आप लोगों ने भी अपने कानों का जो मुरब्बा निकलवाया है, फिर भी आप लोग इस लाइव में बने रहे, उसके लिए थैंक यू यार। बाय। बदो बदी।